पूर्ण पूर्ण फैमिली वेलकम तुमाइन व्लॉग तो गाइस कानपुर का वेलका में तो आज के आज हम लोग फिलहाल पंडीथ होटल और पंडीथ होटल में एक श्वेशल चीजा जो कि नवरात में ही सिर्फ मिलती है पूरे कानपुर में तो थाली तो बहुत खा चुके हैं लेकिन आज हम लोग खाने वाले इनकी फलाहारी वाली थाली जो कि वरत में खाई जाती है तो चलो चलते भाई रेस्टोरेंट बाद में दिखाएंगे आपको थाली बाहरी प्लेटिंग में होती तो चलते हैं पहले प अउने और पहलके प्लेट और रायता है फ्रीटिंग पाइनपड यह रीलेटपटम इलाई छिटनी अंगया शेयाot फंटयाव कर्णि एट इस सीता फल्की सब्जी स्टी उद्लघ सारे आइडम बरतनुए जर्वए यह ऐलोलु लटड़ंग करbaleं Frankly शत्र कर्यों चांटे तो भाई यह मखाना पनेर भी आचुकी है और बॉक्स उपन कलाते हैं ये क्या है यह समग चावल का है खिचडी है विभाई रभ यूणिक ऐटाम है आपर यह हो गया साबू दाने का सलाद है तो भाई वैसे घीरा प्यास तो बहुत खाएं यह साबू दाने का है है यह लोके की वर्फी हो लोकी की है । यह खया है यह आलो चिप्स है आलो प्रण है है तो बाइ अम्राइब तो अपने फ्राई हो रहा हैं यह देशी घी घी अविधा में सब डेशी का हे अले सब अले यह अदेशिव्हाले यह पने निए अधिया तो आधिया जैने चेव्श जो की देशी की में फ्राई हो क्या आए है और एक थाले में कितनी है चार चार एक्स्ट्रा गर आदमी लेना चाहे को यह इस्ट्रा ले सकते हैं प्राइस क्या उसका एक पच्छिस की है यह आपकी पूरी बन के तरिया है भाई पूरियां में अपनी फ्राई हो चुकी है एक विचारी रह गई जो फूल नहीं पाई बाकी तीन फूल गई है तो भाई यह आरे हैं पूरियां भी अपनी थाली में और डिस्पोजल वाली है दुलने वाला कोई काम नहीं है कि ताकि दुल के यूज करी जाएं वह जूटी हो जाती है और अभी यह क्या साबुताना का पापड है यह आपके अलो चिप्स हो गए अलो चिप्स और वह जो पहले ले चिप्स दिये तो वह कैसे थे तो चलो भाई थाली इपनी रेडियो हो चुकी है ट्राई करते हैं बह किसी की हाथ पर गलब्स वगएर आपको मिलेंगे सवाई का द्यान नखा जाता है आईजीन बहुत अच्छी है यहाँ पर चलते थाली हम ले चले आप ले चलेंगे हम ही ले चलते हैं चलते हैं अंदर मिलते बाई अब सीधिए अच्छी चलिए अच्छी कि अपनी विरत वाली थाली तो पहले सारे आइटेम किनते हैं कितने आइटेम इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस जारा अबारा तेरा आइटम है और दो तरह कि इसमें अलु चिप्स में लिए एक फ्राइए करके ज्यादा फ् वाली तो चलो भाई पूडियों से स्टार्ट करते हैं तो यह आई है मखाना वाली सब्जी मिली थी जो में को मखाना पनीर सबसे पहले उससे ट्राइ करते पूड़ी हर एक आइटम खा के थोड़ा तो आपको टेस्ट शेयर करेंगे जैसे की देशी की में तार करी जाती है तो यह टेस्ट आ रहा है इसमें आप आप अब लुटपड़ी आलू जो मिली थी उसके साथ ट्राइगरते हैं अब भाई सारे इनने सारे आइटम है कि नाम बोल जाओ आप और यह साबू जाने के पकवड़े में ले गए थे वाव उपर से लेलर व्यूप डिस्पी है एक बंदे के लिए इनफ है इनफ के ज्यादा ही हो जाती है और यह है चावल दा यह देखते हैं मिठाने इनमगीन है और यह रास आबू दानाला पापर वाई चिप्स ट्राइगरते हैं जो फ्राइगा देख अब सब्सक्राइगा अब सब्सक्राइगा इसमें मसाले वगरा एड़ करें तब उखा के दो जो दो मस लग रहे हैं अभी नॉर्मल वाले तो खाई नहीं है यहले खाके दो वाई यह फ्राई होके आई है जो पाइनेपल का राइता मिलाथा दही मिठा वाला आए और यह रहा साबू दाना वाला जो सलाथ मिलाता बज चड़नी रह गई है उसे ट्राइगर लेते हैं बाकि सारा सबकुछ फिनिश कर लिया हैं ताले 300 रुपे की थाली है लेकिन इनने आइटाम दे रहा है कि बंदे को हर तरह से टेस्ट मिल दाएगा वाई इतने कुछ मिला चार पूणिया और एक बार के लिए इनफ है दनी थाली कि वरत की थाली है ऐसे कि एक बार में एक बंदा फिनिश करना पाई है ना कर पाई त जा रही है तो देशी की टेस्ट वैसे लिटरली अलगी आता है फूड मतलब जब भी आप ट्राई करोगे और अगर देशी घी की अगर घी पे खुछ भी फ्राई होता है तो इसकी खुछबू जो आती है वो सहट की आती है तो चलो फाइनली फिनिश करते हैं तो बाई चलते बाहर और बताते आपको टाइमिंग कि थाली आपको किस टाइमिंग मिलती है तो सुबह मॉर्निंग एट एम पर ओपन वो जाता है और ब्रेकफास्ट के लिए इसके बाद थाली जो मिलेगी आपको एक बज़े से मिलेगी एक बज़े से लेकर राज साड़े दस वे तक तो आप और ट्राइ करो अगर के प्राइस तो ठीक है मतलब एक तरह से थोड़ा एक्स्पेंसिव है कि साड़े 300 रुपे की है लेकिन जो सी क्वालिटी है वो बहुत बैस्ट है और काफी कुछ आइटम दे दिये गए तो एक बंदे के लिए इतना कुछ हिना पहे तो आ आए बाइट एकर फिर्मिलेंगे इंडेक्स व्लॉग में